पुलिस लाइन में ध्वजा रोहन कारिक्रम आयोजित किया गया पुलिस अधिकारी गण और समस्त थाना प्रभारी और अधिनिस्त मौजूद रहे सबसे पहले स्सेशपी डॉक्टर गॉरफ ग्रोवर द्वारा राष्ट्रिय ध्वज पहराया गया इसके पश्चात राष्टगान के साथ छंडे को सलामी दी गए इस मौके पर अपने संबोधन में सस्पी ने सभी को करताव्य निष्ठा की शपत दिलाई इसके पश्चात सबे पुलिस अधिकारियों ने स्वतंत्रिता दिवस की एक दूसरे को बढ़ाई दी मैं निष्ठा को योट शपत देता हूँ कि देश की आजादी और राष्ट की एक्टा की रख्षा को और अधिक मलूद बढाने के कारे में तर्मन से सहयोद करूँगा मैं यह प्रतिव्य करता हूँ कि मैं कभी भी हिंसा का प्रियोद नहीं करूँगा और मेरा विश्वास है कि धर्म, भाषा और प्रांग समर्णी तका अन्य सभी राजनेतिक और आर्थी प्रिवादों को शान्ती पूर्वत और सम्वधाने तरिके से ख़ल कर आने का प्रियास करूँगा इस मौके पर हुई बातचीत में SSP डॉक्टर गौरव ग्रोवर ने समस्थ चनपदवासियों को 75 वे स्वतंतरता दिवस की शुपकामनाएं दी देखिया आज के राश्ट्रिय पर, 73 दिवस के अफसर पर मैं आपको, आपके परिवारों को, आपके मार्थन से, हमारे पूरे पुलिस वल को, जनपद मत्रा के सभी वासियों को, परदेश और देश के सभी वासियों को बहुत बहुत शुपकामनाएं और बलहाई देता हमेशा से मत्रा के वासियों ने खिशानती वस्ता बनाए रखने के लिए, कानून का राज थापित करने के लिए हमारा सहयोग किया है और साथी साथ, जो स्वतंतरता दिलाने के लिए, वीर शहीदों और अमर बरदानियों ने जो अपने प्राणों की आहूती दी, देश को अजाद कराया उनके दिखाए हुए पत पर चलने में हमेशा हमारा सहयोग किया है मुझे पूर्ण आशा है कि आगे आने वाले दिनों में भी जो सपना उन्होंने संजोया था, उस सपने को साकार करने के लिए मत्रा बुलिस्तन मन्द से सभी योगदान देगी और शांती वस्ता बनाए रखेगी